नमस्कार दोस्तो आज हम ICT में बात करने वाले हैं 2012 से लेके 2020 तक जितने भी full form से related question आये वो सभी हम करने वाले हैं जितने भी question आये हैं और आज हम देखने वाले हैं कि किस तरह से question repeat होते हैं मैं आपको बहुत बार कहता हूं दोस्तो कि question repeat होते हैं तो मैं आपको आज with proof दिखाने वाला हों कि किस तरह से question repeat होते हैं तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना और दोस्तो आज जो question करने वाले हैं ये question हो सकता है 2021 में भी इन में से कोई question आ जाए तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके दर आपको all 10 unit के study notes मिलेंगे वीडियोस मिलेंगे add-free 2012 से लेके जुन 2020 तक question paper मिलेंगे topic wise question भी मिलेंगे आज तक जैसे कि research के जो question आए वो लग है teaching के लग है कमनी किसन के अलग है और most repeated होने वाले question के बारे में आपको videos दी जाएंगे प्लस में notes दी जाएंगे और दोस्तों अभी offer चल रहा है happy new year offer चल रहा है अगर आप 3 महीने के लिए join करना चाहते हैं तो 399 रुपे में join कर सकते हैं और 6 महीने के लिए join करना चाहते हैं और दोस्तों happy new year के बाद में ये इस course की face बढ़ने वाली है तो जल्दी से जल्दी किसी भी दोस्त को अगर ये course जोइन करना है तो आप हमें whatsapp no.8053124204 पे हमें message कर सकते हैं और link आपको video description box में भी मिल जाएगा थेंक्य दोस्तों दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो file है 2012 से लेके December 2019 तक है एक core file है यह question 2020 में जितने भी question है वो question है और सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों 2012 में कैसा question आया full form से related यह देखिए यह question आप Hindi English दोनों में देख सकते हैं यहाँ पे ASCII इसकी full form यहाँ पे इन्होंने पूछी है तो इसका मतलब है दोस्तों अंसर भी American Standard Code for Information Interchange इसकी full form है यही question आगे भी repeat हुआ है दोस्तों आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से question repeat हुआ है और दोस्तों हमारे ICT में बहुत से topic है उन सभी topic पे मैं बारी बारी बात करूँगा कि किस में कौन से topic में कौन से question repeat हुए अब यह देखे दोस्तों December 2012 में question है ALU और इसकी full form है दोस्तों arithmetic logic unit यह इसकी full form है आगे देखते दोस्तों फुल फॉर्म से related यह देखे www की full form पूछई है तो इसका मतलब है दोस्तों वर्ड वाइड वैव इसका अंसर है यह बिलकुल असान है और आगे हम देखते दोस्तों फॉर्म से related किस तरह से question repeat हुए यह सभी topic करने वाले दोस्तों और अधर जो जितने भी topic है यहाँ पे दोस्तों FTT की full form पूछई है तो इसका answer है file transfer protocol यह आप देख सकते हैं बिलकुल लसान है और उसके बाद में हम ने यह देखिए यह आ गया CSS यह आगे आया है आगे दिखाएंगे किस तरह से आया है इसका full form है दोस्तों guest guiding style seat है इसका answer और आगे है MOOC यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी full form है massive open online course MOOC यह भी आया है दोस्तों और आगे हम देखते हैं आगे किस तरह से question repeat हुए है और यह सभी हमने mark की होएं दोस्तों पहले से ही ताकि हमें problem ना हो यह देखिए दोस्तों ASCII यह दोबारा से repeat हो ग हुआ था 2012 के अंदर repeat हुआ था और दोबारा फिर यही question आगया ASCII इसकी full form हमने देखिए थी दोस्तों answer A यानि की American Standard Code for Information Interchange इसकी full form है तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से question repeat हो रहे हैं और उसके बाद में हम देखते हैं दोस्तों आगे हैं हमारे पास question यह HTTP HTTP की full form इन्होंने पूछी है तो इसका answer है to hypertext transfer protocol और एक होता है दोस्तों HTTP S जिसमें secure होता है तो वो यह question भी आगे repeat हुआ है वो भी आपको आपको दिखाऊंगा किस तरह से repeat हुआ है और आगे देखिए दोस्तों आगे आता है हमारा DVD DVD की full form है यहां पर answer तरी है digital versatile disk यह question भ बहुत question repeat होते दोस्तों सभी के बारे में हमें पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है यह देखिए यह हमारा USB से related है इस cancer है universal serial बस इस cancer यहां पर दिया हुआ है और और देखते दोस्तों और कैसे question है जो repeat हुए है और दोस्तों यह देखिए हमारा question number 40 यहां पर USB universal serial बस और यह हमारा उपर भी आया था उपर देखते हैं कहां पर आया था यह देखिए यह रहा यूएसवी यूनिवरसल सीरियल वस और यह कब आया था हमारा कॉश्चन यह देखिए यह है नौवंबर 2017 के अंदर कॉश्चन आया था और यही कॉश्चन यूएसवी से रिलेटिड आग को नेट और जियारफ बहुत अच्छे तरीके से कलियर करना चाहते हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप 2012 से लेके 2020 तक जितने भी कोशन पेपर में उन सभी को कीजिए और टॉपिक वाइज कोशन देखिए कि कौन से टॉपिक से कोशन रिपीट हो रहे है जैस आप ये कोशन पेपर लेना चाहिए दोस्तों तो ये ले सकते हैं आप हमारी एप डाउनलोड कीजिए निमीजनेर उसके अंदर आप कोई मिल जाएंगे पेड़ कोश के अंदर अब देखे दोस्तों आगे हमारे पास आगी RFID इसकी फुल फोम है दोस्तों आंसर 3 रेडियो frequency identification ये इसकी फुल फोम है और आगे हम देखते हैं आगे किस तरह से question रिपीट हो है ये देखे DNS इसके बारे भी हमने पहले एक वर बात की थी class के अंदर domain name system ये इसकी फुल फोम है दोस्तों और और देखते है PDF PDF हम आम तोर पे use करते हैं तो इसका answer है दोस्तों portable document format इसका answer है तो दोस्तों अगर आप इस तरह से करते तो बिलकुल असानी से आपका net और जारा से qualify हो सकता है और ये देखिए दोस्तों ये है हमारे पास MIME और इसकी फुल फोम देखते है answer 4 है multi-purpose internet mail extension ये इसकी फुल फोम है और आगे दोस्तों हमारे पास एक ये ये देखी ये रहे ग देख सकते हैं उनके अंदर हमने इनके बारे में बताया हुआ है और आगे हम देखते हैं आगे किस तरह से हमारे question repeat हुए इसके अंदर और ये देखिए हमारा ये 2018 ही चल रहा है दोस्तों ये आगया SIM आगया SIM आम तोर पे हम mobile में यूज़ करते हैं अब सभी को पताए answer for है subscriber identity module इसका answer है और और देखते हैं और किस तरह से question repeat हुए है और अब ये देखिए दोस्तों ये हमारा question number 47 है और ये है 22 दिसंबर 2018 second shift का question paper है और इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे इन्होंने HTTP S के बारे में पूछा हुआ है और पहले जो हमारा question था दोस्तों वो केवल HTTP के बारे में था तो HTTP की full form थी दोस्तों hyper text transfer protocol इतनी थी यहाँ पे S लगा दिया दोस्तों तो S का मतलब होता है secure होता है और यहाँ पे इन्होंने standard दिया हुए इसका मतलब क्या है ये हमारी wrong है ये तो ये answer number 4 ये wrong हो जाएगा HTTPS का मतलब है hyper text transfer protocol और S का मतलब है secure ना कि standard ठीक है और एक एक ये देखे दोस्तों ये रहा हमारी full form www www की अभी हम उपर करके आये ना ये question repeat हुआ था साथ 2013 के अंदर आया था www यानि की worldwide web यह हम आपको दिखा देता हूं हमारा कब हुआ था ये question कब आया था आप बिल्कुल असानी से देख सकते अभी हम करके आये थे पीछे और हाँ ये रहा देखे ये zoom 2013 के अंदर आया है www stand for worldwide web तो आप देख सकते दोस्तों कि किस तरह से question repeat हो रहे हैं अगर आप अच्छे से paper first और paper second इस तरह से topic wise question करते दोस्तों तो आप बिल्कुल असानी से अपना net और जारफ qualify कर सकते हैं और paper first का तो हम पूरा का पूरा package आपको देए रहे हैं आपको notes दे रहे हैं theoretical videos दे रहे हैं mock test दे रहे हैं और topic wise question भी दे रहे हैं सारे के स सारे चीजे दे रहें दोस्तों और आगे देखते दोस्तों आगे किस तरह से question रिपीट हुए है हमारे यह ICR का यह तो हम ने करी लिया यह कर लिया हमने और यह हां 22 नहीं चीजें भी पूछ लेते हैं तो वह भी हम हमें पता हुनों चाहिये देखे डवली स आईre will weiter इस G ऩी कि इसका मतलब क्या है यह नहीं चीजें भी ऊसलेते इक उटपटने चीजें तो हमें इनको भी देखना जुरूरी है इसका अंशर है कई चीजें हमारी आउट यहां पर इसका अंसर नमबर 4 है, liquid crystal display और यह 2018 के अंदर जो question आया था, यहां पर light दिया हुआ था दोस्तों, light यह देखें, option नमबर 4 वहां पर पहले दिया हुआ था, तो वो हमारा गलत था, तो इसका right answer क्या है, liquid crystal display, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमारे question repeat हो यह 21 जूम 2019 का question paper है, और इसकी full form है दोस्तों, VLE की answer 3, virtual learning environment यह इसकी full form है, और आगे देखते हैं किस तरह से question आये हैं हमारे, और यह देखिए, इसके अंदर, यह जैसे हाँ, यह देखिए, CT, CRT की full form यहां पर इन्नों ने पूछी हुए है, CRT की full form है दोस्तों, cathode ray tube, यह की full form है, और यहां पर इन्नों ने यह पूछाओ कि list match, यानि कि कौन सा कम match कर रहा है, वो हमें बताना है, अब देखिए, ROM की हमें full form पता है, read only memory है, लेकिन यहां पर इन्नों ने गल्त दिया हुए, गल्त answer दिया हुए, rapid only memory दिया है, तो यह हमारा wrong हो जाएगा, यहां पर CPU की इन्नों ने दिया central processing unit, यह इसकी बिल्कुल right है, दोस्तों तो यह हमारी wrong है, option number 3 यह wrong है, तो आप देख सकते हैं, कि किस तरह से question हमारे repeat हो रहे हैं, बिल्कुल असानी से आप question को कर सकते हैं, और आगे देखिए दोस्तों, RGV की full form इन्नों ने पूछी हुए है, तो इसक portion हमारा है या नहीं है, इंगलिश में नहीं है, यहाँ पर हिंदी में देखते हैं, संकल्प की full form answer 3 है, इसका है skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion, संकल्प की यहाँ पर full form हम देख लेते हैं, हिंदी के अंदर, option C, the skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion, यह इसकी full form यहाँ पर दी हुई है, तो थोड़ी सी ऊट पटांग भी आ सकते हैं दोस्तों, तो हमें ड़ना नहीं है, और आगे देखते हैं किस तरह से question आए हैं, हमारे full form से related, और मैं आपको आप बने रहना, मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे 2020 में किस तरह से question आए हैं, अब यह देखते हैं कि यह देखे, SMTP की Simple Mail Transfer Protocol, very important है दोस्तों, यह SMTP की full form इनों ने पूछी हुई है, और और देखते हैं, और कि यह देखे, NMEICT, इसकी full form देखते हैं, इसका answer to a national mission on education through information and communication technology, यह इसकी full form है, और और देखते हैं दोस्तों, और किस तरह से question रिपीट हुए हैं, यह गया हमारा WORM, इसकी full form हमें बतानी है, तो answer तरिये, write once, read many, यह इसकी full form है, तो जो हमारी RAM ROM है, उससे दोस्तों बहुत question आते हैं, और अब यह देखे दोस्तों, यह रहा हमारा question number 32, और यह है हमारा देखते हैं, यह देखे, 2 December 2019, evening shift का paper है, और इन्होंने यहां पे पूछा ह हुआ है, www की full form क्या है, तो worldwide web, आप देख सकते दोस्तों, एक question, www का तीन बार repeat हुआ है, आपके सामने देख लिजी दोस्तों, with proof हम आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से एक question तीन बार repeat हुआ है, तो अब आगया ना यकीन आपको की question repeat होते हैं, तो देख लिजी दोस्तो और आगे मैं और भी बहुत सी वीडियो बनाने वाला हूँ, ये तो केवल एक ही topic है, ICT के अंदर full form का topic कर रहे हैं है, इसके अलावा और भी मैं धेरे धेरे सभी topic बता हूँआ कि memory से related कैसे question आए, software से, social media से, और और बहुत से topic है, हमारे computer generation से related भी हमारे question repeat हुए, language से related भी ह हमारे question repeat हुए, बहुत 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 question repeat हुए दोस्तों, आप ध्यान नहीं देते हैं इन चीजों पर और इसलिए आपका net और ज्यारफ रहे जाता है, और मैं बार बार आप सभी को एक चीज कहता हूँ, कि आप old year question paper जरूर कीजिए, ठीक है, ये देखे, ये आया है, वीड component interconnect, इसका answer है दोस्तों, आगे दोस्तों, डेटावेस, डवलु ओस, stand for, डवलु ओस, किसके लिए stand करता है, इसका answer है, एक web of sciences का answer है, और और देखते हैं, और हमारे question answer देखते हैं, कि किस तरह से repeat हुए है, और 2020 में भी दिखाएंगे दोस्तों, आप थोड़ा सा धहरी रख ही है, सारी चीजे हम आपको दिखाएंगे, और एक एक topic आपको करवाएंगे, बहुत अच्छे से करवाएंगे, और यह theory हमने करवाई हुई है, आप theory videos देख सकते हैं, और यह देखे, URL से भी question आये है, काफी question आये है, अभी दिखाऊंगा 2020 के अंदर question आये है, URL से related, और उसे पहले इसमें देख लेते हैं, इस फाइल में और कोई question है या नहीं है, नहीं, इसमें सारे question आगे दोस्तों, अब हम बात कर, यह तो थे हमारे 2012 से लेके 2019 तक, अब 2020 की बात करते हैं, दोस्तों, 2020 में अभी जो exam हुए है हमारे, September, October, November में, उसमें किस तरह से question आये हमारे full form से related, तो यह देखें दोस्तों, यह हमारा question number 50 है, यहाँ पे CD-ROM की full form इन्होंने पूछी है, तो compact disk read only memories की full form है, आप देख सकते हैं, और यह जो question है, दोस्तों, computer hardware consists of monitor and computer, यह question डिक्टो को पे repeat हुआ है, next video में आपको बताऊँगा कि कौन से year में यह question आया है, और आगे द अलग तरीके से पूछा हूँ था, Bios के बारे में, यहाँ पे इन्होंने full form पूछी है, तो इसकी full form है दोस्तों, basic input output system, यह इसकी full form है, आप ध्यान में रखना, और मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ दोस्तों, अपने जितने भी topic है ना, जैसे यह देखी, यह number system से related question आ गया, तो number system से related किस तरह से question रेपीट हो है, वह मैं आपको आगे की वीडियो में बता हूँ, हर एक topic आपको करवाँगा, आपको किसी भी तरह की डरने की ज़रूरत नहीं है, निमीज नेट पे जो चीज करवाई जाएगी, आपको वो कहीं भी नहीं मिलेगी, और यह देख इन्होंने यहाँ पे बूच लिया, uniform resource locator, इसकी full form यहाँ पे है, तो आप देख सकते दोस्तों कि किस तरह से question हमारे repeat होते हैं, बस हमें थोड़ा सा ध्यान देने की अवशकता है, तो आप यह कीजिए दोस्तों topic wise question कीजिए, paper first और paper second, दोनों topic wise अगर आप करेंगे, तो बि और आगे देखते हैं, आगे किस तरह से हैं, यहाँ पे देखिए, OCR की full form पूचे हो इन्होंने, optical character recognition इसकी full form है, और और देखते हैं, और कौन सा question है हमारा, यह तो नहीं है, यह अलग है, यह भी अलग है हमारा, यहाँ पे CDMA, यह भी हमारा SIMS related है, code division multiple accesses की full form है, और और द पुछा है, BCD की full form, binary coded decimals का answer है, और हमने जितनी भी full form है, दोस्तों, अलग अलग काफी full form है, वो हमने theoretical videos के अंदर करवाई हुई है, लिंक आपको video description box में मिल जाएगा, या फिर आप playlist चेक करना, ICT की playlist मिलेगी आपको, आप वो चेक करना, हमने full form से related theory भी आपको करवाई हुई है, तो दोस्तों, ये थी आज के हमारे 2012 से लेके, 2020 तक, ICT में full form से related, जितने भी question है, वो सभी question मैंने आपको दिखाए है, और next video में हम अगला topic लेके आएंगे, memory का या कोई और topic लेके आएंगे, ICT में कि किस तरह से उसमें से question repeat हुआ है, और दोस्तों, मैं आपको ब ऐसे करेंगे ना, तो आपका net और ज्यारब बिल्कुल असानी से clear हो सकता है, और दोस्तों, अगर आप हमारा paid course जोइन करना चाहते हैं, तो paid course भी जोइन कर सकते हैं, बहुत ही कम रूपयों के अंदर आप जोइन कर सकते हैं, तो दोस्तों, जल्दी से जल्दी आप हमें whatsapp पर message कीजिए, link आपको video description box में मिल जाएगा, या फिर आप हमारी app निमिजनेट डाउनलोड कीजिए, वहां से भी आप हमारा course जोइन कर सकते हैं, और बिल्कुल ही कम रूपयों के अंदर हम आपको course दे रहे हैं, और बहुत अच्छे से study करवा रहे हैं, थैंक्यू दोस्तो